Bengali फेमस स्वीट rasgulla, ये रेसिपी मैं आप सबसे शेयर कर रही हूँ। बिल्कुल सॉफ्ट और स्पॉन्जी परफेक्ट रेसिपी बनकर तैयार होगा। मैं इसमें आपका, आपके साथ टिप्स भी शेयर करूँगी। रेसिपी को एंड तक आप लोग ज़रूर देखिए। सबसे पहले मैं यहाँ पर दो लीटर दूध ले रही हूँ। मैं यहाँ पर पैकेट दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो काउ मिल्क भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो पैकेट फुल क्रीम दूध लिया है और दो पैकेट टोन मिल्क लिया है। दूध में अच्छे से उबाल आने देंगे। जैसे ही दूध में उबाल आएगा, मैं यहाँ विनेगर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर तीन से चार चम्मच विनेगर लिया है और उतना ही मैंने पानी दोनों को मिक्स करके जैसे ही दूध में उबाल आया तब हम इसमें डाल देंगे। गैस के फ्लेम को बंद नहीं करेंगे। गैस के फ्लेम को ऑन में रख के हम विनेगर को डालेंगे। जैसे ही दूध और पानी अलग हो जाएगा तुरंत हम गैस को बंद कर देंगे और यहाँ पर ज़्यादा वेट नहीं करेंगे। तुरंत हम किसी कॉटन कपड़ा में इसको छान लेंगे। चाहे तो हम छन्नी में भी छान सकते हैं, मैं आपको पूरा दिखाऊंगी, आप वीडियो पर बने रहिए। तो यहाँ पर हम सबसे पहले एक कपड़े में छान के जो पानी है उसको छान लेंगे और इसे हम ठंडा पानी से दो से तीन बार अच्छी तरीके से धो लेंगे। जो उस विनेगर का खट्टापन है वो निकल जाए। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार बार अच्छा पानी से जो छाना है इसको धो लिया है। अब हम इसको जो कपड़ा है इसे थोड़ा सा अच्छी तरीके से पानी को हमें अच्छे से निचोड़ लेना है। तो इस तरीके से पानी को निचोड़ के हम यहाँ पर एक छन्नी के ऊपर इस छाना को रख देंगे, तो जितना एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा। अब हम यहाँ पर छन्नी में भी इस तरीके से छान सकते हैं। छन्नी में छान कर सेम प्रोसेसिंग में हम धो लेंगे। तीन से चार बार पानी से धो के हम इसे ढक के रख देंगे तो एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। यहाँ पर हमें ज़्यादा देर नहीं रखना है, पाँच से सात मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट रखेंगे और उसके बाद हम एक प्लेट में छाना को डाल लेंगे। अब हमें बहुत अच्छे से इसे मिलाना है। तो यहाँ पर मैं एक चम्मच मिला रही हूँ मैदा, आप चाहे तो कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हैं। और अच्छी तरीके से मैदा के साथ में छाना को मिलाकर हाथों की सहायता से मसल मसल के हम इसे छाना को मिलाएंगे। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी स्टेप है। जितना अच्छे से हम छाना को मिलाएंगे, छाना को सॉफ्ट बनाएंगे, उतना ही हमारा जो rasgulla है वो सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेगा। तो यहाँ पर देखिए तब तक हम मिलाएंगे, छः से सात मिनट तक हमें इस छाना को अच्छे से मिलाना पड़ता है। थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ता है। हाथ के नीचे देखिए बिल्कुल भी लग नहीं रहा है, चिपक नहीं रहा है, यानी कि हमारा छाना बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ पर हम बॉल की शेप में गोल गोल बनाएंगे rasgulla. आप चाहे तो अपना हिसाब से साइज बना सकते हैं, बड़ा या छोटा। तो मैं इस साइज का rasgulla बना रही हूँ।
यहाँ पर हमें गुलाब जामुन की तरह ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है, बस हल्का हाथों से घुमाएंगे तो हमारा rasgulla परफेक्ट बन जाएगा। सारा rasgulla इसी तरह से बना लेंगे। अब हम शुगर सिरप बनाएंगे, जिसके लिए मैं दो कप चीनी ले रही हूँ। इस कप से दो कप चीनी और छः कप पानी। जितना हम चीनी लेंगे उसका तीन गुना हम पानी लेंगे और फिर पानी में उबाल आने देंगे। शुगर सिरप में मैं यहाँ पर थोड़ा सा इलायची ऐड कर रही हूँ। इलायची का पाउडर ऐड कर सकते हैं, मैंने कूट कर डाला है। तो अच्छी तरीके से शुगर सिरप में जब उबाल आएगा तब हम एक एक करके छाना का जो बॉल्स है इनको डाल देंगे। पानी में बहुत अच्छा उबाल आना बहुत ज़रूरी है। जब तक उबाल नहीं आएगा तब तक नहीं डालना है। तो यहाँ पर बॉल्स को डाल के हम ढक देंगे, थोड़ा सा गैप रखेंगे और जब यहाँ पर हम पाँच से सात मिनट तक हाई फ्लेम में कुक करेंगे उसके बाद ही हम इसको धीरे धीरे से पलट लेंगे। ये rasgulla बनने में बीस से पच्चीस मिनट लगता है। आप चाहे तो बीस मिनट तक पकाएंगे तो ही हमारा rasgulla एकदम बन जाएगा। तो इस तरीके से मैंने दो तीन बार ढक के बीस से पच्चीस मिनट तक rasgulla को पका लिया है। देखिए जो rasgulla है वो फूल चुका है और बहुत ही अच्छी तरीके से उबाल भी आ रही है। तो यहाँ पर देखिए हमने पूरा बीस मिनट तक पका लिया है। अभी हमारा rasgulla बनकर बिल्कुल तैयार है। यहाँ पर हम गैस को बंद कर देंगे और ठंडा होने के लिए रखेंगे। इसी में हम रख देंगे ढककर ये कोई पाँच से सात मिनट। कोई कोई गरम गरम भी खाना पसंद करता है और आप चाहे तो ठंडा करके भी खा सकते हैं। तो ठंडा करने के लिए हमें एक से दो घंटा चाहिए और अगर हम गरम गरम खाते हैं तो पाँच से सात मिनट के अंदर खा सकते हैं। तो यहाँ पर एक से दो घंटे के बाद मैंने rasgulla को सर्व किया है। देखिए कितना अच्छा से हमारा rasgulla फूल गया है और कितना सॉफ्ट स्पॉन्जी, कितना सुंदर दिख रहा है, खाने में भी उतना ही टेस्टी है। ये रेसिपी आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जिस तरह से मैंने बताया है इस तरह से ट्राई कीजिए, आपका रेसिपी भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा, फटेगा नहीं कहीं से भी। अगर ये रेसिपी पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी ज़रूर कीजिए। कमेंट में बोलिए कैसा बना है। धन्यवाद।